नमस्कार, आप देख रहे हैं Indian Prime News और मैं आपके साथ विजय यादव। तो चलते इस वक्त की बड़ी खबर की ओर।
सुप्रीम कोर्ट ने वरिष्ठ पत्रकार विनोद दुआ के खिलाफ दर्ज किए गए राजद्रोह के मामले को रद्द कर दिया। अदालत ने इसके लिए सन 1962 के केदारनाथ बनाम बिहार राज्य के केस में दिए गए फैसले का जिक्र करते हुए कहा कि हर पत्रकार की रक्षा की जाएगी। गौरतलब है कि भाजपा नेता श्याम ने शिमला जिले के कुमार सेन थाने में पिछले साल विनोद दुआ के खिलाफ राजद्रोह, मानहानि करने वाली सामग्री छापने और सार्वजनिक उपद्रव मचाने के आरोपों में आईपीसी की धाराओं के तहत मुकदमा दर्ज करवाया था। भाजपा नेता ने कहा था कि विनोद दुआ ने अपने यूट्यूब चैनल के एक कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर गंभीर आरोप लगाए थे। इस मामले की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने साल 1962 के केदारनाथ बनाम बिहार राज्य मामले में दिए गए फैसले को बतौर नजीर इस्तेमाल किया है। 1962 के केदारनाथ बनाम स्टेट ऑफ बिहार के केस में सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऐतिहासिक फैसले देते हुए व्यवस्था दी कि सरकार की आलोचना या फिर एडमिनिस्ट्रेशन पर कमेंट भर से राजद्रोह का मुकदमा नहीं बनता। दरअसल बिहार के रहने वाले केदारनाथ सिंह पर 1962 में राज्य सरकार ने एक भाषण के मामले में देशद्रोह के मामले में केस दर्ज किया था, लेकिन इस पर हाई कोर्ट ने रोक लगा दी थी। केदारनाथ सिंह के मामले में सुप्रीम कोर्ट की 5 जजों की एक बेंच ने भी अपने आदेश में कहा था कि देशद्रोही भाषाओं और अभिव्यक्ति को सिर्फ तभी दंडित किया जा सकता है जब उसकी वजह से किसी तरह की हिंसा, असंतोष या फिर सामाजिक असंतुष्टिकरण बढ़े। सुप्रीम कोर्ट ने आईपीसी की धारा 124A के दायरे को सीमित करते हुए कहा कि वैसा एक्ट जिसमें अव्यवस्था फैलाने या फिर कानून व व्यवस्था में गड़बड़ी पैदा करने या फिर हिंसा को बढ़ावा देने की प्रवृत्ति या फिर मंशा हो, तभी वह एक्ट देशद्रोह बनेगा। सुप्रीम कोर्ट के निर्णय ने स्थापित किया कि प्रत्येक व्यक्ति को आलोचना या टिप्पणी के माध्यम से सरकार के बारे में बात करने या लिखने का अधिकार है। इस केस में इसमें यह भी लिखा गया है कि इस बयान से लोगों को कानून आधारित सरकार के खिलाफ या सार्वजनिक अव्यवस्था पैदा करने के इरादे से हिंसा के लिए उकसाना नहीं चाहिए। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया कि केवल दो लोगों द्वारा एक या दो बार नारे लगाना सरकार के प्रति घृणा या संतोष को उत्तेजित करने के प्रयास के रूप में नहीं देखा जा सकता है। Bureau report, IPN।